नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, मैं हूं जय शुक्ला। देखिए, देश में बढ़ते कोरोना संक्रमण का, का, का असर जो है वो ट्रेनों के परिचालन पर भी पड़ने लगा है। हम लगातार आपको हर रोज़ कोई ना कोई खबर दिखाते हैं जिसमें ये पता चलता है कि कई ट्रेनों को बंद करने का निर्णय लिया गया है। कारण ये होता है कि कई ट्रेन जिनमें की सवारी नहीं मिल रहे हैं, लोग भी अब घरों में रहना चाहते हैं, कहीं यात्रा करना फिलहाल नहीं चाहते हैं कोरोना संकट काल के बीच। तो ऐसे में कई ट्रेनों को बंद करना पड़ रहा है फिलहाल। और एक खबर और जो अभी निकल कर आई है सामने और हम आपको जो बताने जा रहे हैं उसके अनुसार रेलवे ने दिल्ली से चलने वाली राजधानी, शताब्दी और दुरंतो एक्सप्रेस समेत 28 ट्रेनों को 9 मई से बंद करने का फैसला लिया है। और ये फैसला अगले आदेश तक के लिए है। जब तक कि फैसला निकलकर नया सामने नहीं आता तब तक ये ट्रेनें नहीं चलेंगी। दुरंतो, राजधानी और शताब्दी समेत 28 ट्रेनों को एक बार फिर से बंद किया जा रहा है और 9 मई से। कारण इसका ये है कि पैसेंजर्स नहीं मिल रहे हैं, लोग आना जाना पसंद नहीं कर रहे हैं और सबसे बड़ी बात कि रेलवे में भी कई कर्मचारी और अधिकारी कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। तो ऐसे में ये सारे फैसले लिए जा रहे हैं। इससे पहले हमने आपको खबर दिखाई थी, कल भी बताई थी कि भारतीय रेलवे ने दिल्ली महाराष्ट्र में लॉकडाउन के कारण कई ट्रेनों को पहले ही रद्द कर दिया है और अब Bihar और झारखंड में भी इसका असर देखने को मिल रहा है। दिल्ली और इसके आसपास के स्टेशनों से चलने वाली कुछ ट्रेनों को रद्द किया जा रहा है। पूर्वोत्तर रेलवे की ओर से मिल रही जानकारी के अनुसार कुछ ट्रेनों को कैंसिल किया गया है। जिन ट्रेनों को रेलवे ने रद्द करने का फैसला किया है वो फिलहाल 6 मई तक, यानी कि अगले एक दिन तक, यानी कि आज से वो ट्रेनें नहीं चलेंगी जो हमने आपको कल खबर में बताई थी कि 6 मई, यानी कि वो ट्रेनें कल तक ही चल रही थी, आज से ये ट्रेनें बंद हो जाएंगी। और आज से ये ट्रेनें कौन-कौन सी बंद हुई हैं वो हम आपको बता दें। Delhi Tundla junction express, Tundla Delhi express, Delhi Hathras Kila अनारक्षित, हाथरस किला दिल्ली एक्सप्रेस सहित कई सारी ट्रेनों को रद्द किया गया है। पूर्व दिल्ली के रेलवे से मिली जानकारी के अनुसार कई ट्रेनों को इस कारण रद्द किया जा रहा है क्योंकि उन ट्रेनों में क्षमता के अनुसार यात्री नहीं मिल रहे हैं। बता दें कि कोरोना वायरस के कारण उपजे हालात के मद्देनजर महामारी फिलहाल अपने चरम पर है। ऐसे में लोग अपने घरों पर ही रहना पसंद कर रहे हैं या फिर जो बाहर हैं वो वही रह रहे हैं। कुल मिलाकर ये कहा जा सकता है कि लोग अभी यात्रा से परहेज कर रहे हैं, इस कारण ट्रेनों में यात्री नहीं है, जिसकी वजह से रेलवे को नुकसान हो रहा है। इसलिए रेलवे ने यह बड़ा फैसला लिया है कि इन ट्रेनों को रद्द कर दिया जाएगा। इन ट्रेनों को फिलहाल दूसरे रूट पर चलाए जाने की बात चल रही है। और इसी के साथ अब एक बार फिर से रेलवे ने बड़ा फैसला लिया है और इस फैसले के अनुसार रेलवे ने दिल्ली से चलने वाली राजधानी, शताब्दी एक्सप्रेस और दुरंतो एक्सप्रेस समेत 28 ट्रेनों को 9 मई से बंद करने का फैसला लिया है। यानी कि एक दो दिनों के बाद ये ट्रेनें बंद हो जाएंगी और अगले आदेश तक इन ट्रेनों को नहीं चलाया जाएगा जब तक कि अगला आदेश निकलकर सामने नहीं आ जाता है। आपको पता है Bihar में सही, Bihar में भी और पूरे देश में भी कोरोना का संकटकाल चल रहा है। लगातार मरीज इससे संक्रमित हो रहे हैं, इसकी जद में आ रहे हैं और कोई भी विभाग ऐसा नहीं बचा है जिसमें कि कोरोना संक्रमण का दायरा ना बढ़ा हो। चाहे वो रेलवे की बात कर लें या फिर किसी अन्य विभाग की बात कर लें, हर विभाग में कर्मचारी, अधिकारी सभी संक्रमित हो रहे हैं, डॉक्टर भी हो रहे हैं, पुलिसकर्मी भी हो रहे हैं। और ऐसे में रेलवे विभाग को नुकसान भी इसलिए हो रहा है क्योंकि लोग भी ट्रेनों में चढ़ना फिलहाल पसंद नहीं कर रहे हैं सुरक्षा के मद्देनजर। अब ऐसे में कई सारी ट्रेनों को रद्द तो किया जा ही रहा है और दिल्ली से चलने वाली दुरंतो एक्सप्रेस, Rajdhani Express और शताब्दी एक्सप्रेस को भी नौ मई से बंद किए जाने का फैसला रेलवे ने ले लिया है। आप बने रहें Live Cities के साथ, तमाम खबरें आपको देंगे, लेकिन उसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें, इसके अलावा Twitter पर जरूर फॉलो करें। धन्यवाद।